IGNOU में फिर से आ गया है Placement, यानी कि IGNOU फिर से आपको नौकरी ऑफर कर रहा है। और इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं। वीडियो को कंप्लीट देखिए और IGNOU से रिलेटेड ऑथेंटिक और ऑफिशियल अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। आप IGNOU के मेन वेबसाइट पर आएंगे और नीचे करेंगे तो यहाँ न्यूज़ वाले ऑप्शन में आपको मिल जाएगा Placement drive का पीडीएफ। यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद ये पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये जो पीडीएफ फाइल है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको campus placement drive for Globiva के बारे में बताया गया है। इसको समझने से पहले यहाँ पर जो आपको जॉब डिस्क्रिप्शन यानी कि नौकरी के बारे में जो बताया गया है उसके बारे में बात कर लेते हैं। IGNOU के तरफ से वैकेंसी निकाला गया है जिसमें यहाँ पर आपको उसके बारे में डिटेल में बताया गया है। पहले यहाँ पर आपको पोजीशन के बारे में बताया गया है कि ये जो वैकेंसी निकाला गया है इसमें क्या-क्या पोस्ट खाली है। जैसे कि यहाँ पर आपको बताया गया है customer support, sales, retention executive और बैकएंड। इसके अलावा यहाँ पर आपको जॉब नेचर के बारे में बताया गया है कि ये जो है आपका Permanent Job रहेगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको ये भी बताया गया है रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में, जैसे कि यहाँ पर आपको अलग-अलग पोजीशन बताया गया है तो आपका जिस भी पोजीशन में सिलेक्शन होता है तो इसमें आपका क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगा। जैसे कि अगर आपका कस्टमर सपोर्ट के लिए सिलेक्शन होता है तो यहाँ पर आपके ऊपर क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगा ये बताया गया है। ऐसे ही अगर आपका सिलेक्शन सेल्स के लिए किया जाता है तो आपके ऊपर क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगा यहाँ पर आपको बताया गया है। तो वो सब चीज़ें आप यहाँ पर देख लेना। उसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया कि आपके अंदर क्या-क्या स्किल्स होना चाहिए तो उसको आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। जैसे कि आपके पास जो है बेसिक कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, आपको जो हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज का ज्ञान होना चाहिए और यहाँ पर आपको सैलरी और इंसेंटिव के बारे में बताया गया है। अगर इसमें आपका सिलेक्शन होता है तो यहाँ पर आपको बताया गया कि जो आपकी सैलरी है वो 25,000 से लेकर के 28,000 तक हो सकती है। और ये जो आपको यहाँ सैलरी के बारे में बताया गया है ये सीटीसी के तहत दिया जाएगा, यानी कि कॉस्ट टू कंपनी। और यहाँ पर आपको वर्क एक्सपीरियंस के बारे में भी बताया गया है। अगर आप फ्रेशर है तब भी आप इसके लिए Interview दे सकते हैं। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बताया गया है। अगर आप ग्रेजुएट है या फिर ग्रेजुएशन की पढ़ाई कर रहे हैं तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि आप Interview दे सकते हैं। और यहाँ पर आपको एज के बारे में बताया गया है। एज जो है आपकी 18 से लेकर के 27 के बीच में होनी चाहिए तो आप इसके लिए एलिजिबल है। और अगर इसमें आपका सिलेक्शन होता है तो जो पोस्टिंग है यानी कि जॉब का लोकेशन क्या रहेगा वो यहाँ पर आपको बताया गया है गुड़गांव हरियाणा। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताया गया है कि ये जो वैकेंसी है इसमें आपका किस तरीके से सिलेक्शन होगा। तो पहले तो यहाँ पर आपको बताया गया कि एक ग्रुप डिस्कशन होगा और उसके बाद एक Interview होगा। तो इन दो प्रोसेस के थ्रू जो है आपका सिलेक्शन किया जाएगा, यानी कि ये जो नौकरी है सिर्फ आपको Interview के बेसिस पे दिया जाएगा। Interview आप देंगे, अगर आपका सिलेक्शन होता है तो यहाँ पर आपको जो जॉब का अलग-अलग पोजीशन बताया गया है किसी एक के लिए आपका सिलेक्शन किया जाएगा Interview के बेसिस पे। और यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट नोट बताया गया है, जैसे कि आप Interview के लिए जाएंगे तो वहां पर क्या-क्या चीजें होने वाला है, जैसे कि आपको कंपनी के प्रोफाइल के बारे में बताया जाएगा, जॉब के रिक्रूटमेंट के बारे में बताया जाएगा, सीटीसी के बारे में बताया जाएगा, इसके अलावा और भी कई चीज़ों के बारे में आपको बताया जाएगा। और आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर के जाना होगा वो भी यहाँ पर आपको बताया गया है, जिसमें कि आपको बताया गया है कि जो आपका रेज्यूम है यानी कि जो सीवी है इसका दो कॉपी आपको लेकर के जाना होगा और जो आपका IGNOU का आईडी कार्ड है इसका भी आपको दो कॉपी लेकर के जाना होगा। और ये जो सिलेक्शन प्रोसेस है, जब आप इसके लिए जाएंगे Interview के लिए तो इसमें शाम हो सकता है, तो जो आपका रहने का बंदोबस्त वगैरह है शाम में वो आपको खुद ही देखना होगा। और यहाँ पर आपको टाइमिंग के बारे में बताया गया है, जिसमें आपको ये बताया गया है कि अगर आप 11 बजे के बाद जाते हैं तो फिर इसमें आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, कैंपस में आपको एंट्री नहीं दिया जाएगा। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि अगर आपको और भी इंफॉर्मेशन चाहिए या फिर रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग कुछ भी जानकारी चाहिए तो यहाँ पर फ़ोन नंबर दिया गया, यहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं वर्किंग डेज में, जो कि यहाँ पर आपको बताया गया साढ़े दस बजे के बाद और छः बजे से पहले। और एक मेल आईडी भी दिया गया, इस पर आप मेल सेंड कर सकते हैं। और अब बात करते हैं कि यहाँ पर ये जो वैकेंसी के बारे में आपको बताया गया इसके लिए आपको कब और कहाँ पर जाना होगा। तो इसके लिए आपको बताया गया है कि जो आपका कन्वेंशन सेंटर है यानी कि IGNOU कैंपस मैदानगढ़ी न्यू दिल्ली आपको जाना होगा और वहीं पर आपका Interview होने वाले हैं। Interview आपका कब होगा? 12 अक्टूबर 2022 यानी कि 12 अक्टूबर वेडनेसडे को आपके Interview होने वाले हैं। और यहाँ पर आपको बताया गया है रिपोर्टिंग और रजिस्ट्रेशन का टाइम, जिसका टाइमिंग रहेगा साढ़े नौ बजे से लेकर के साढ़े दस बजे तक। और जो प्री Placement है ये ग्यारह बजे से स्टार्ट हो जाएगा। और जैसा कि आपको यहाँ पर बताया गया है ग्यारह बजे के बाद आप जाते हैं तो फिर आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। तो ध्यान रखिए आपको 12 अक्टूबर को जाना है। कहाँ पर जाना है, एड्रेस ये रहा IGNOU कैंपस मैदानगढ़ी। और रिपोर्टिंग और रजिस्ट्रेशन का टाइम है साढ़े नौ बजे से लेकर के साढ़े दस बजे तक और प्री Placement स्टार्ट हो जाएगा ग्यारह बजे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं।